कोरोना के संकटकाल में लोग इतने स्वार्थी हो गए हैं कि अपने परिजनों के इलाज करवाने और अंतिन संसकार नमी शामिल नहीं हो रहे हैं ऐसे में एक समाज का बर्ग ऐसा भी है जो दूसरों की मदद कर रहा है और आंगे आ रहा है खुन की कमी पूरा करने के लिए रग्तदान का यहां पर आयोजन किया जा रहा है समाज के लोग खासकर सेंसमाज के लोग बढ़ चल कर हिस्सा ले रहा हैं उधरन पेश कर रहा है हमारे सैन समाज के द्वारा जिस त्रीके से देश में कौरोना की महाली होstone है और अनेक लोग बीमार पड़ incidents और बलॉट की जो कमी पड़ रहे हैसे सेन समाज के हमारे जैसे रोकी भाई हो गए चंचल हो गए कजुब सब्सक्राइब कर रहा है और आंगे भी हम लोग प्रयास कर रहा है कि समाज में किसी भी प्रिकार की विलड की कमी होती कहीं भी किसी को लोग दो تरुन्त सब्सक्राइब कराते हैं और सरकार को मरत कर हैं कि इसी े अपने समाज के सभी लोगों से वुलना है और हम एदन करना चाहते हैं कि और समय क्लिबदन करना चाहते हैं में आंगे आएं लोगों की मदद करें उनका उस्षाय बढ़ा है जिस तरीके साथ भैवेवाक्त है कि कोरोना होने से ऐसा ऐसा हो जाता है तो लोग डर के मारे खासी भी होती तो डर जाती है घर में सेहम जाती है तो मेरा कहना के मतलब यह है कि खासी और भुखारों से डरें यह मौसमी चीज है कोरोना होता है तो अलग समझ में आता है कोरोना के लिए सकार भी लगी हुई है और कोरोना इतनी असानी से खिसी को हो नहीं रहा डरने की जरूवत नहीं डर के कारण हमको ज्यादा हाभी हो रहा है तो मैं लोगों को इसी माध्यम से हमारे पैलून एंड लापूर सहरवासियों से कि वह अभियान से जुणें और बिलड दे के मानावता सची मानावता सेवा का लाब उठाएं आज 50 लोगों उन्हें अभी हो जाए गवाद 40 अक लोग अभी हो गए हैं और अभी 10-12 लोग और रूप हो जाएंगे सब्लाब संजय सेन